आज हम पढ़ेंगे बच्चों एक खास चीज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर योर नीट एग्जाम। सबसे पहले तो नीट एग्जाम का नाम लिख दो यहाँ पे, जे डबल ई के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलो येलो पेन यूज कर लेता हूं मैं, जो कि अच्छा दिखता है ग्रीन पे। देखो बच्चों, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड, एकदम ध्यान से सुनते जाओ मेरी बातों को, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको मेहनत कम करनी पड़ेगी। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड, अ, अगर कोई कीटोन है या अल्डिहाइड है, for example, sir alpha beta unsaturated का मतलब क्या है बच्चों? देखो अगर मैं कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनाऊं, ध्यान से सुनना एकदम अच्छे से, ये देखो कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे आप सभी को पता है सर, सब एकदम जुड़े रहिए आखिर तक। ये जो कार्बन है ना, इसको मैं पोजीशन दूंगा जीरो, ये फर्स्ट कार्बन है तो इसको मैं बोलूंगा अल्फा कार्बन, और ये सेकंड कार्बन को मैं बोलूंगा बीटा कार्बन। अब सब ध्यान से सुनना मैं क्या बताना चाहता था, मैं क्या बताना चाहता हूँ। देखो अल्फा बीटा पे अनसैचुरेशन का मतलब डबल बॉन्ड, समझ में आया सबको? अनसैचुरेशन का मतलब डबल बॉन्ड, और सर एक कीटोन है, ठीक है ना, ये वाला एक कीटोन ग्रुप है आपका, तो ऐसे कंपाउंड को बोला जाता है। यहाँ पे अल्डिहाइड भी हो सकता है, यहाँ पे अल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन या अल्डिहाइड। क्या सभी को अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड का मीनिंग समझ में आया बच्चों? हाँ या ना बताओ सबके सब। क्या सभी को अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड का मीनिंग क्लियर है? मैसेज करके बताओ यस और नो, बोलो क्लियर है ना? अल्फा और बीटा पोजीशन पे अगर डबल बॉन्ड हो तो ऐसे कंपाउंड्स को बोला जाता है ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन या फिर अल्डिहाइड। सर अगर इस तरह का कुछ कंपाउंड हो तो इनका रिडक्शन कैसे करें? अब बहुत मैं सारे रिएजेंट एक साथ लिख रहा हूं, ठीक है ना। अब इसको अलग से पढ़ाने का क्या मतलब, क्योंकि आपको याद हो जाए अच्छे से इसलिए मैं अलग से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। बच्चों मान लो मेरे पास कोई अनसैचुरेटेड कंपाउंड है, alpha beta, alpha beta unsaturated aldehyde है मान लो, और अगर मैं इसके साथ, इसके साथ मैं रिएक्शन कर दूं, देखना मैं रिएजेंट लिख रहा हूं, lithium aluminium hydride in presence of solvent T H F, और आपको पता है दूसरे स्टेप में हम क्या करते हैं बच्चों, एच थ्री ओ प्लस, ये वाले रिएक्शन। तो आप सब मुझे बताओ लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इन दोनों में से किसके साथ रिएक्ट करेगा? आप सब मुझे बताओ, डबल बॉन्ड के साथ रिएक्ट करेगा या नहीं? तो आप बोलोगे सर डबल बॉन्ड के साथ रिएक्शन नहीं दिखाता, लेकिन आप सभी को पता है बच्चों डबल बॉन्ड तो एज इट इज है, लेकिन अल्डिहाइड का कन्वर्जन हो जाएगा प्राइमरी अल्कोहल के अंदर। बच्चों समझ में आया? हाँ या ना बताओ, ये वाले रिएक्शन क्लियर है? बिल्कुल बताओ यस और नो। अब अगर मैं यहाँ पे दूसरा रिएजेंट, मैं नाम देखो रिएजेंट कौन कौन से यूज कर रहा हूं, रिएजेंट पे बहुत ध्यान से देखना, डाइबल एच, डाइबल एच यहाँ पे लिख दो अभी मैं, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड के साथ डाइबल एच की रिएक्शन भी सेम होती है, एकदम सेम इस वाले केस में, हाँ। और हमें प्रोडक्ट मिलता है कुछ इस तरह से C H two O H. समझ में आया सभी को? बिल्कुल यही प्रोडक्ट मिलेगा। डबल बॉन्ड के साथ बिल्कुल छेड़खानी मत करना। और अल्डिहाइड का आपको पता है प्राइमरी अल्कोहल बना देते हो आप सभी, वो आप पहले सीख चुके हो। ये तो था डाइबल एच की कहानी, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की कहानी। मान लो मेरे पास एक और रिएजेंट है, देखो मैं यहाँ पे रिएजेंट लिख देता हूँ, थर्ड नंबर का रिएजेंट, सुनना। देखो ये मैं अच्छे से लिख रहा हूँ, रुक जाओ थोड़ा अच्छे से लिख दूँ तो आप सभी को आसानी होगी कंपैरिजन करने में। देखो first reagent, second reagent, third, fourth reagent, ठीक है, चार रिएजेंट हम पढ़ेंगे। पहला कौन सा था? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ प्रोडक्ट मिला मुझे सर जी सी एच टू, देखो अल्डिहाइड तो प्राइमरी अल्कोहल मिलेगा और कीटोन रहा तो सेकेंडरी अल्कोहल मिलेगा, ठीक है ना, ये मिलेगा C H two O H. Sir अगर डाइबल एच है तो भी प्रोडक्ट सेम रहेगा, मतलब डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं होगा, डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं होगा। रिडक्शन सिर्फ किसका होगा बच्चों? रिडक्शन सिर्फ किसका होगा? अल्डिहाइड का होगा। लेकिन अब मैं रिएजेंट थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ बच्चों, ध्यान से सुनना। यहाँ पे मैं लिख दूं लूचीज रिएजेंट। कौन सा रिएजेंट? लूची रिएजेंट, जो हमने पढ़ा है N A B H four plus, N A B H four plus cerium chloride, इसे हम बोलते हैं Luche reagent. Luche, Luche reagent अगर हो बच्चों तो आप सभी को अच्छे से पता है। मैं यहाँ पे भी बता दूं प्रोडक्ट सेम बनेगा, डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं होगा, सिर्फ अल्डिहाइड का रिडक्शन होगा। यानी कि मैं ये बताना चाहता था कि अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कीटोन के केस में आप ये तीन रिएजेंट को अच्छे से पढ़ लेना, lithium aluminium hydride, DIBAL H, N A B H four और सेरियम क्लोराइड, यानी कि लूची रिएजेंट। ये ना बच्चों ये डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं करते, ये डबल बॉन्ड का रिडक्शन बिल्कुल नहीं करते, अनसेचुरेटेड डबल बॉन्ड का, अल्फा बीटा डबल बॉन्ड का, ठीक है ना, अल्फा बीटा डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं करते। लेकिन अगर मैं इन तीनों को छोड़ के एक रिएजेंट ले लूं, दैट इज N A B H four, ध्यान से सुनना मैं क्या बताना चाहता हूं। अगर मैं N A B H four ले लूं, मेरी बात को गौर से सुनना, मैं बता रहा हूं एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आ जाएंगे। अगर मैं यहाँ पे आपका एक रिएजेंट ले लूं, सिर्फ N A B H four, Luche's reagent नहीं, सिर्फ N A B H four ले लूं मिथेनॉल के साथ, N A B H four ले लूं मिथेनॉल के साथ, जो आपको पता है इसका सॉल्वेंट होता है, तो बच्चों यहाँ पे डबल बॉन्ड भी रिड्यूस होगा और आपका अल्डिहाइड भी रिड्यूस होगा। इसीलिए ये एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ में आया मैं क्या बताना चाहता हूँ? बोलो बच्चों, बोलना, बोलो।
नहीं मैं देखो अल्डिहाइड, हाँ लूची रिएजेंट अल्डिहाइड को नहीं करता, वहां पे आप कीटोन ले लो, ठीक है ना। बस मैं ये बताना चाहता था आपको, एग्जाम्पल के वक्त समझ में आ जाएगा, ठीक है। वहां पे आप कीटोन कर दो, बस ये याद रखो कि हाँ वहां पे कीटोन कर दो, लेकिन याद रखना ये डबल बॉन्ड का लूची रिएजेंट रिडक्शन नहीं करता, ये बात आपको समझानी थी, ठीक है ना। अब हो गया क्लियर, बोलो। हाँ डोंट वरी, वहां पे आप कीटोन कर देना, लेकिन मुझे बस ये बताना था कि ये जो डबल बॉन्ड है ना, इसका सिर्फ NaBH4 और मिथेनॉल, ये अगर मैंने यूज किया NaBH4, देखो मैं एग्जांपल अब आपको समझा देता हूँ, फिर आप कीटोन ले लेता हूँ, ठीक है ना। चलो कीटोन लेके पढ़ लेते हैं हम, आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएंगी। मान लो मेरे पास ये कुछ इस तरह से, एक मिनट हाँ उल्टा बना दिया मैंने, ठीक है। चलो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन है, और अगर मैं इसके ऊपर NaBH4 plus cerium chloride ले लूं, दैट इज लूचीज रिएजेंट, तो आप सब बोलोगे सर जी ये ना, ये इस डबल बॉन्ड को हाथ नहीं लगाएगा, लेकिन जो आपका कीटोन है उसका कन्वर्जन किसमें कर देगा बच्चों, कीटोन का कन्वर्जन कर देगा अल्कोहल के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लूं, देखो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लूं तो भी सेम काम करेगा बच्चों, और अगर मैं यहाँ पे डाइबल एच ले लूं तो भी तीनों के तीनों रिएजेंट आपके सेम काम करेंगे। ये बात मुझे बतानी थी, तीनों रिएजेंट यहाँ पे एक ही तरह का काम करेंगे। लेकिन अगर मैं गलती से, गलती से क्या, अगर मैं ले लूं क्या NaBH4, सिर्फ और सिर्फ NaBH4, ध्यान से सुनना, अगर मैं NaBH4 ले लूं तो कहानी चेंज हो जाएंगी, डबल बॉन्ड भी रिड्यूस हो जाएगा और आपका कीटोन भी रिड्यूस हो जाएगा। अब समझ में आया सबको मैं क्या बताना चाहता था? जल्दी बताओ, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड की कहानी समझ में आई सबको? सारी आपके सामने। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन की कहानी समझ में आई? यहाँ पे कीटोन लिख देता हूँ, ठीक है, आपको अच्छे से समझ में आएगा। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन्स की कहानी समझ में आई सबको, किसको रिड्यूस करना है और किसको रिड्यूस नहीं करना। चलो आगे बढ़े। अभी देखो, मैं सिलेक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, सिलेक्टिविटी पे आप फोकस करते रहो कि मैं कहाँ कहाँ पे आपको बोल रहा हूँ कि ये सिलेक्टिविटी आपको याद रखनी है, कहाँ पे आपको बोल रहा हूँ कि याद मत रखो। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अभी ये तो आपको आ जाएगा। चलो एक एग्जाम्पल से आपको समझा दूं, एक एग्जाम्पल ले लो अभी, एकदम मस्त वाला फेमस वाला एग्जाम्पल, फिर आप मुझे बताना कितना समझ में आया और कितना नहीं। देखो ये एग्जाम्पल आपके सामने है, ये इस तरह से देखो, आप बोलोगे सर ये आपका अल्फा, ये आपका बीटा, समझ में आया सबको? बोलो बच्चों, अल्फा बीटा का मतलब समझ में आया आपको? और अगर मैं यहाँ पे ले लूं NaBH4 तो आप बोलोगे सर जी ये ना डबल बॉन्ड का भी रिडक्शन करेगा और इसका भी रिडक्शन करेगा, प्रोडक्ट बनेगा ये वाला OH और ये सिंगल बॉन्ड। लेकिन अगर मैं यहाँ पे दूसरा रिएजेंट ले लूँ, lithium aluminium hydride, lithium aluminium hydride बच्चों, तो आप बोलोगे सर ये डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं करता, डबल बॉन्ड का नहीं करता लेकिन कीटोन का करता है। क्या मजा आया सबको बच्चों, जल्दी से बता दो, सिलेक्टिविटी समझ में आया आप सभी को? सिलेक्टिविटी ऑफ रिएजेंट समझ में आ रही है सबको? अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कीटोन की कहानी समझ में आई? मैसेज करो एक बार हाँ या ना, कौन किसका रिडक्शन करेगा और कौन किसका रिडक्शन नहीं करेगा, ठीक है ना। चलो एक और रिएजेंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि बहुत फेमस है। चलो ये तो बात सबको क्लियर है, मैं बता दूँ यहाँ तक की बातें सबको क्लियर है कि मैं क्या बताना चाहता था। आइए इन सब रिएजेंट के बाद एक ऐसा रिएजेंट पढ़ेंगे जो बहुत सिलेक्टिव है, मतलब फेमस भी है और सिलेक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा है उसकी, और आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है ना। उसका नाम है बी एच थ्री। ये भी एक रिड्यूसिंग एजेंट है, ठीक है ना, बी एच थ्री। यहाँ पे जो सॉल्वेंट यूज कर, बोलो, hello hello hello, mic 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 off कर दो, ठीक है ना। मनीषा आपकी आवाज आ रही है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो। यहाँ पे जो सॉल्वेंट यूज करेंगे ना हम, यहाँ पे जो सॉल्वेंट यूज करेंगे ना हम, सॉल्वेंट, और सॉल्वेंट आपका होगा कौन सा वाला, अब देख लो यहाँ पे सॉल्वेंट को याद रखो, या तो टी एच एफ यूज करो, करोगे आप, या तो एम ई टू ओ, ये वाला जो सॉल्वेंट हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के लिए यूज करते थे बच्चों, वही सॉल्वेंट आपको यहाँ पे यूज करना है। दूसरी बात सर ये दिखता कैसे, स्ट्रक्चर बताओ। तो बचपन से आप सीखते आए हो, अगर नहीं भी सीखा तो आपको बताए सर बोरॉन के पास तीन बॉन्ड होते हैं, अगर बोरॉन के पास तीन बॉन्ड है तो बोरॉन के पास एक एम्प्टी ऑर्बिटल भी होती है, ठीक है ना। इसका हाइब्रिडाइजेशन अगर पूछा तो आप बोलोगे सर इसका हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होता है बताओ। सर तीन बॉन्ड है तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, और अगर एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है तो ज्योमेट्री, ज्योमेट्री आपकी होगी, बोलो क्या पूछा सर? अरे एम ई टू मतलब दो मिथाइल, ये ना ई टी टू जैसे था ना, ई टी टू दो मिथाइल एक तरफ है, देखो एक तरफ एक मिथाइल, सुनना ध्यान से सुनना बच्चों, एक तरफ एक मिथाइल दूसरी तरफ दूसरा मिथाइल, खत्म, ये डाई मिथाइल इथर एम ई टू। समझ में आया? बोलो जल्दी, ऐसे पूछते जाओ। देखो छोटे छोटे हाँ बहुत अच्छे, अगर आपके छोटे डाउट्स भी है तो भी आप पूछो। ज्योमेट्री क्या होती है बोलो सबके सब, ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री। तो पहला क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में यहां से आएगा कि बी एच थ्री के अंदर हम कौन सा सॉल्वेंट यूज करते हैं। तो एक तो आप बोलोगे सर टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन।
या फिर एम ई टू ओ, या फिर यहाँ पे ई टी टू ओ भी यूज कर सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक है ना। उसके बाद स्ट्रक्चर आपसे पूछा तो आपके सामने स्ट्रक्चर है, हाइब्रिडाइजेशन पूछा तो एस पी टू, ज्योमेट्री पूछी तो ट्रायंगुलर प्लेनर। लेकिन क्या आपको लगता है एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा? आप खुद ब खुद बता दो, क्या आपको लगता है एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा? तो आंसर इज नो। एग्जामिनर पूछता है कि ये रिएजेंट का काम क्या है, ठीक है ना। तो आइए काम को पढ़ते हैं। देखो ये वाला थोड़ा अजीब किस्म का है, मैं बता रहा हूँ बी एच थ्री एक अजीब किस्म का इंसान है। मैं लिख दूं, वापस से लिख दूं, ये थोड़ा सा, ये थोड़ा सा अजीब है, यहाँ पे लिख दूं अजीब है। क्यों अजीब कहा मैंने इसको देखना, इसका रोल समझाता हूं मैं। थोड़ा अजीब है बी एच थ्री। चलो बी एच थ्री का रोल समझो अभी। अगर बी एच थ्री के सामने में, अगर बी एच थ्री के सामने में अमाइड रख दूं, क्या रख दूं बच्चों, अमाइड रख दूं, या फिर एसिड रख दूं, एसिड रख दूं, या फिर अल्किन रख दूं, अल्किन, अल्किन को भी अब पढ़ेंगे हम, अल्किन रख दूं, एसिड रख दूं, अमाइड रख दूं, तो इनका रिड-, देखो अमाइड का रिडक्शन किसमें होता है सबके सब बताओ, अमाइड का रिडक्शन किसमें होता है सबके सब बताओ, बोलो बच्चों। बहुत अच्छे सर जी, अमाइन के अंदर होता है सर जी, अमाइन के अंदर होता है। बहुत बढ़िया, आप पढ़ाई कर रहे हो सबके सब। एसिड का किसमें होता है सब बताओ, एसिड का रिडक्शन किसमें होता है? प्राइमरी अल्को-, प्राइमरी अल्कोहल के अंदर। बहुत बढ़िया। अल्किन का क्या होता है मैं बताऊंगा, डोंट वरी। इसका आप यहाँ पे फिलहाल लिख दो ऑर्गेनोबोरेन, इसको रेड से लिख रहा हूं मैं, ऑर्गेनोबोरेन्स पढ़ाऊंगा मैं, ऑर्गेनोबोरेन्स क्या होते हैं आज हम पढ़ेंगे इस चीज को। अब मेरी बात सुनो, अभी इनको तीनों को ऐसे क्यों लिखा? क्योंकि सर जी बी एच थ्री इनके साथ इतनी तेज रिएक्शन दिखाए थे, मतलब मैं यहाँ पे लिख दूं बी एच थ्री इनके साथ वेरी फास्ट रिएक्शन दिखाता है। बोलो समझ में आया मैं क्या बताना चाहता हूँ? इनका रिडक्शन बहुत तेजी के साथ करेगा। बी एच थ्री इन तीनों का रिडक्शन खतरनाक तरीके से करेगा, बहुत फास्ट करेगा, मैं बता रहा हूँ वेरी फास्ट। देखो ऊपर लिख देता हूं, इसका रिडक्शन करेगा वेरी फास्ट, ठीक है ना। एसिड का भी रिडक्शन करेगा वेरी फास्ट, बहुत स्पीड से करेगा, लेकिन अल्किन का रिडक्शन करेगा फास्ट, मतलब थोड़ा सा कम, वो ऊपर वाले से थोड़ा सा कम करेगा। आगे बढ़ते बच्चों, थोड़ा सा आगे बढ़ते, अगर अल्डिहाइड का रिडक्शन करना चाहा हमने, अल्डिहाइड का रिडक्शन अगर किया बी एच थ्री के प्रेजेंस में, तो क्या बनेगा? प्राइमरी अल्कोहल। ये वाले रिएक्शन में आपकी कैसी होगी बच्चों? फास्ट होगी, लेकिन वेरी फास्ट नहीं होगी। आप मेरी बात को समझो, ऊपर वाले दो वेरी फास्ट दिखाएंगे, मतलब बहुत तेज दिखाएंगे। अब इनका एग्जाम्पल मैं बताऊंगा, थोड़ा सा रुक जाओ। और नीचे वाले फास्ट दिखाएंगे। अब कीटोन देखना, ये बात समझ, बोलो यहां तक समझ में आया सबको? बोलो जल्दी, स्पीड समझ में आई सबको? जल्दी बताओ, कौन कितना फास्ट दिखाएगा, कौन स्लो दिखाएगा। मतलब इनमें अगर आप, आपको चार ऑप्शन दिया, तीन ऑप्शन दिया, तीन, पहला दिया, एक मिनट हाँ बच्चों आपके पास तीन ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर वन, यार कौन है, एक मिनट, ऑप्शन नंबर वन, अल्किन भी, मैंने लिखा ना, अल्किन भी करता है। देखो अमाइड हो और अल्डिहाइड हो तो बताओ दोनों में से BH3 किसको फास्ट रिड्यूस करेगा? जल्दी बताओ बच्चों, सोच के बताओ। अमाइड को, ये बात आपको सीखनी थी। मैं बस ये बता रहा हूँ कि मान लो एक मॉलिक्यूल है आपके पास, बच्चों मेरी बात कान खोल के सुनना, एक मॉलिक्यूल है और आपसे पूछा, उसमें दो फंक्शनल ग्रुप है, एक तो अमाइड है और दूसरा अल्डिहाइड है, तो और आपसे पूछा दोनों में से किसका रिडक्शन होगा, तो याद रखना BH3 अमाइड का बहुत खास दोस्त होता है, इसलिए वेरी फास्ट रिएक्शन दिखाता है। समझ में आया या नहीं बोलो? ये चार फंक्शनल ग्रुप क्लियर है। आगे बढ़े, अभी आगे बढ़े, इन चार लाइंस को याद रखो कि किसके साथ कैसी रिएक्शन दिखाएगा। आगे बढ़ते अभी, मान लो मेरे पास फंक्शनल ग्रुप, हाँ बोलो, नहीं हाँ मैं बता बताऊँगा, रुक जाओ बताऊँगा मैं, मैकेनिज्म बताऊँगा, ठीक है ना, वेट करो, मैं मैकेनिज्म डिस्कस करने वाला हूँ, बस थोड़ा होल्ड करो। दूसरी बात, ठीक है ना, कोई बात नहीं, मैं मैकेनिज्म डिस्कस करूँगा। अगर कीटोन रहा, हम मैकेनिज्म पढ़ने वाले BH3 को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है ना, या फिर ईस्टर रहा, या फिर या फिर साइनाइड रहा, यहाँ पे लिख दूँ साइनाइड, साइनाइड रहा बच्चों, या फिर इपॉक्साइड, एक और चीज है, चलो इपॉक्साइड तो छोड़ दो, आपको कभी नहीं पूछेंगे। तीन रिएजेंट देख लो, कीटोन, ईस्टर और साइनाइड, अगर इनके साथ में BH3 की रिएक्शन कर लूं, BH3 की रिएक्शन कर दूं, BH3 की रिएक्शन कर दूं, तो इनका रिडक्शन तो होगा बच्चों, लेकिन किसमें होगा? सेकेंडरी अल्कोहल में होगा, बरोबर है। और ईस्टर का किसमें होगा? प्राइमरी अल्कोहल में होगा। साइनाइड का होगा सर अमाइन में, सही है ना। साइनाइड किसमें होता है? पूरा रिड्यूस अमाइन में होता है। लेकिन बच्चों ये रिएक्शन होगी मॉडरेट, ये सारी की सारी रिएक्शन कैसी होगी? मॉडरेट। क्या समझ में आया सभी को? ये तीनों रिएक्शन मॉडरेट होगी। तो सबसे पहले कैटेगरी थी वेरी फास्ट, उसके बाद फास्ट, उसके बाद मॉडरेट। बच्चों मैसेज करके बताओ इज इट क्लियर और नॉट, मैसेज करके बताओ, क्या आप सभी को क्लियर है? बोलो। पहले हम देखो, आपको भी इसी तरह से पढ़ना है कि वेरी फास्ट कौन कौन से, तो आप बोलोगे सर अमाइड और एसिड दोनों वेरी फास्ट थे। उसके बाद उसके बाद कौन था सर? अल्किन था, अल्डिहाइड था, ठीक है। उसके बाद कौन था? कीटोन था, ईस्टर था और साइनाइड था। ये तीनों मॉडरेट रिएक्शन दिखाते हैं। अब सुनना मेरी बात, ध्यान से सुनना, मैं क्या बताना चाहता हूं। उसके बाद अब बचे कौन कौन, आप खुद बताओ कौन कौन से बचे। चलो आपसे मैं पूछ रहा हूं कि बचे कौन कौन से। हाँ, कार्बोक्सिलिक एसिड बचा, वो तो, वो तो पहले पढ़ा ना, एसिड और अमाइड, वो तो फास्ट है ना बहुत। एसिड और अमाइड तो वेरी फास्ट दिखाएँगे। कौन बचे? एक तो बचा सर एसिड हैलाइड, सही है ना, एक तो एसिड हैलाइड बचा, ठीक है। उसके बाद कौन सा बचा बोलो, उसके बाद कौन बचा? एसिड हैलाइड के बाद कौन बचा बताओ जल्दी से।
आपका सॉल्ट बचा, एसिड सॉल्ट, ये मैंने पढ़ाया था ना, कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट स्टार्टिंग में पढ़ाया था, एसिड सॉल्ट बचा। उसके बाद कौन बचा जल्दी बताओ, एक और रिएजेंट बचा है हमारा, कौन है, एक मिनट रुक जाओ मैं आपको बता दूं। हाँ, नाइट्रो, आर नाइट्रो ग्रुप, ठीक है ना, नाइट्रो ये वाला आर एन ओ टू। मैं इसको पढ़ाना थोड़ा सा, इसको हम डिटेल इसको डिस्कस करेंगे, थोड़ा वेट करो। इनका इनका रिडक्शन नहीं होता, याद रखना। B H three acid halide और एसिड सॉल्ट का रिडक्शन नहीं करता, इसको भी याद रख लेना। चलो जल्दी बताओ, अब मैं एक एक आपको एक एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक है ना। सबसे पहला तो एसिड और अमाइड का क्या करेगा, B H three very fast करेगा। क्या बोला मैंने, एसिड और अमाइड का रिडक्शन सबसे फास्ट होगा। उसके बाद होगा बच्चों अल्कीन अल्डिहाइड का, किसका होगा उसके बाद, अल्कीन और अल्डिहाइड का। और उसके बाद मॉडरेट कौन कौन है, कीटोन ईस्टर साइनाइड। मॉडरेट कौन कौन है, कीटोन ईस्टर साइनाइड। और किसका नहीं होगा, तो एसिड हैलाइड का और एसिड सॉल्ट का रिडक्शन नहीं होगा। अब मुझे बताओ, अब मैं एग्जांपल लूं बच्चों एक एक, चलो अब एग्जांपल पढ़ते और आप मुझे बताना आंसर। चलो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ, क्वेश्चन नंबर वन की तरफ बढ़ते। देखो क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने ये रहा स्क्रीन के ऊपर, ये रहा स्क्रीन के ऊपर। अगर मैं कुछ इस तरह से रिंग दिखा दूं और लिख दूं C double bond O O H, ये अल, ये कौन है आपका, और मैं यहाँ पे लिख दूं B H three T H F, ठीक है ना। तो अब मुझे बताना टी एच एफ, अब मुझे बताना बच्चों, सबके सब बताना क्या प्रोडक्ट बनेगा, जल्दी बताओ क्या प्रोडक्ट बनेगा, मैसेज करके बताओ। आपका एसिड किसमें चला जाएगा बच्चों, C H two O H, that is primary alcohol के अंदर, क्योंकि सर ये बहुत फास्ट रिएक्शन होगा और रिएक्शन भी कैसी होगी जल्दी बताओ। This is very fast reaction. Message करके बताओ, क्लियर है बच्चों, मैसेज करो। ये वाला एग्जाम्पल सबको क्लियर है, यस और नो। आपका एसिड चला जाएगा, हाँ आपका एसिड चला जाएगा प्राइमरी अल्कोहल के अंदर। देखो एक एक चीज लिंक है रिएजेंट की, अगर आपको पहला रिएजेंट भी समझ में आए ना तो पूरी रिएजेंट समझ में आ जाएगा आपको। चलो दूसरे एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। कुछ खास एग्जाम्पल है, इन एग्जाम्पल को ही प्रैक्टिस करो, आपको बिल्कुल भी ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल आप मुझे बताओ क्या आंसर आना चाहिए। ये आपका कीटोन है और ये आपका है double bond O N H two. अब मुझे बताना अगर मैं यहाँ पे ऐड कर दूं, एक टेस्ट ट्यूब के अंदर ये कंपाउंड है और इसके ऊपर मैं ऐड कर दूं B H three T H F, तो बोलो बच्चों, बोलो क्या प्रोडक्ट बनेगा, मैसेज करके बताओ। दोनों में से कौन रिडक्शन, किसका रिडक्शन करूं मैं, कीटोन का करूं या अमाइड का करूं, बताओ, या दोनों का करूं, जल्दी बताओ, मैसेज करके बताओ किसका करूं पहले।
तो याद रखना। हाँ तो आप हाँ आपको पता है कि सर अमाइड का वेरी फास्ट होता है, इट इज वेरी फास्ट, और ये होता है मॉडरेट। ये चीज बहुत काम की है ना सर, मॉडरेट। तो सर आप कीटोन को रहने दो, कीटोन को रहने दो, बेचारा आराम करेगा, इसीलिए तो ये सिलेक्टिव होता है ना अमाइड की तरफ। देखो इसीलिए आपका प्रोडक्ट बनेगा C H two N H two, amine बनेगा। समझे या नहीं समझे बताओ, क्लियर है? आपको मॉडरेट वाले को रहने देना है और वेरी फास्ट वाले को कर लेना है। समझ में आया बच्चों? मैसेज करके बताओ। लेकिन अब इसके बाद जो एग्जांपल लूँगा ना, फिर आपके सारे चीजें क्लियर हो जाएँगे कि मैं क्या बताना चाहता हूँ। देखो आपको अमाइड का करना है क्योंकि वो वेरी फास्ट है, और कीटोन का क्यों नहीं करना क्योंकि वो मॉडरेट है। अब ये वाला एग्जांपल देखो और फिर बताओ क्या प्रोडक्ट आएगा। C H three C double bond O C H three और यहाँ पे मैं B H three T H F, बोल होगा या नहीं, जल्दी बताओ, होगा या नहीं बताओ। होगा सर, बिल्कुल होगा, क्योंकि मैंने क्या बताया, अगर इसके साथ कोई और हो तो बात अलग है, समझो, अगर इसके साथ कोई और हो तो बात अलग है, लेकिन इसका तो होगा ना, मैंने बता रखा है ना, इसका रिडक्शन होता है कीटोन का, हालाँकि मॉडरेट होता है, ठीक है ना, इसका मॉडरेट होता है, मॉडरेट। और क्या बनेगा हमारे पास, क्या बनेगा बच्चों, सी, हाँ, C O H C H C H three, ये बनेगा सेकेंडरी अल्कोहल, कीटोन से बना सेकेंडरी अल्कोहल। एक और एग्जांपल, मैं बहुत काम की चीजें बता रहा हूं, आप बहुत ध्यान से सुनते जाइए। मैं बी एच थ्री के बारे में क्या बताना चाहता हूँ, इसकी सिलेक्टिविटी के बारे में डिस्कस करता हूं मैं। देखो बच्चों, मान लो मेरे पास साइनाइड है, देखो अब आप, आपको भी मजा आएगा, ये साइनाइड है, और अब मुझे बताओ इसके ऊपर अगर मैं बी एच थ्री ऐड कर दूं in presence of T H F, तो बताओ होगा या नहीं होगा, मैसेज करके बताओ। साइनाइड का रिडक्शन होता है या नहीं होता है, बोलो। बी एच थ्री और टी एच एफ, लेकिन कैसा होगा, लेकिन कैसा होगा सर, मॉडरेट होगा, मॉडरेट होगा, मीडियम होगा एकदम। और क्या बनेगा साइनाइड से, देखो साइनाइड को ऐसे लिखो पहले, देखो साइनाइड को कैसे लिखते हैं जल्दी बताओ sir, C triple bond N, अब यहाँ पे आ जाएगा सर सी एच टू और यहाँ पे आ जाएगा एन एच टू। देखो मैंने बोला था ना साइनाइड से हमें क्या बनाना है, अमाइन बनाना है, बस हाइड्रोजन को ऐड करना था आपको दोनों तरफ। लेकिन कहानी में ट्विस्ट, बच्चों ध्यान सुनना, कहानी में क्या ट्विस्ट है देखो, अभी कहानी में ट्विस्ट देखो सर, ये साइनाइड है, double bond O N H two. अब बताओ अगर मैं इसके ऊपर ऐड कर दूँ बी एच थ्री और टी एच एफ, अब बताओ क्या बनेगा, मैसेज करके बताओ सबके सब, किसका होगा और किसका नहीं होगा, बोलो। साइनाइड का होगा या नहीं, या फिर अमाइड का होगा, बोलो।
हाँ ये वेरी हाँ वेरी गुड ये वेरी फास्ट है और ये मॉडरेट है मॉडरेट है। तो ऐसी चीजें मैं पढ़ाना चाहता था कि बी एच थ्री एक बहुत खास रिएजेंट है, इसकी सिलेक्टिविटी बहुत काम की है, ये अमाइड और एसिड की तरफ बहुत ज्यादा सिलेक्टिव है। तो आपका प्रोडक्ट बनेगा बच्चों साइनाइड एज इट इज, और ये डबल, ये किसमें चला जाएगा, सी एच टू, माइक बंद कर दो यार, एन एच टू, ये बना आपका प्रोडक्ट। एक मिनट माइक बंद कर दो, ठीक है ना। देखो मैं क्या बताना चाहता हूँ, आप मेरी बात को समझो। मैं बस एक ही चीज बताना चाहता था कि बी एच थ्री बहुत ज्यादा सिलेक्टिव है। देखो बी एच थ्री क्या करता है, अगर आपके पास एसिड और अमाइड है तो इन दोनों को प्रायोरिटी देगा, और अगर इनके साथ कोई और फंक्शनल ग्रुप है तो उसका रिडक्शन नहीं करेगा। लेकिन हाँ, अगर अदर फंक्शनल ग्रुप को आपने अलग से लिया तो उनका वो रिडक्शन कर देगा, ठीक है ना। अब मुझे बताओ, मैं आपके सामने एक एग्जांपल ले लेता हूँ, सबके सब आंसर देना किसका करेगा किसका नहीं करेगा, ठीक है ना बच्चों। देखो एग्जाम्पल आपके सामने question number I think four. देखो C H three O C double bond O C H two C double bond O O H, और अगर मैं इसके साथ बी एच थ्री को ऐड कर दूँ टी एच एफ के साथ, तो बच्चों बताओ किसका करेगा या दोनों का करेगा। ये कौन है आपका, बोलो ये कौन सा ग्रुप है, ईस्टर है, और ये कौन है आपका, अमाइड है। तो बोलो किसका करेगा, बोलो जल्दी। हाँ, अरे ये वेरी फास्ट है, अरे यहाँ पे अमाइड लिख दूँ, ठीक है ना, यहाँ पे लिख दूँ अमाइड, जानबूझ के अमाइड लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पे अमाइड लिख दूँ तो देखो वेरी फास्ट होगा, और ईस्टर कैसा होगा बच्चों, ईस्टर होगा आपका मॉडरेट। तो ईस्टर रहने दो अभी फिलहाल, आप अमाइड का क्या कर दो जल्दी बताओ, अमाइड का कर दो बच्चों अमाइन, समझे या नहीं समझे जल्दी बताओ, अमाइड का क्या हो जाएगा, अमाइन हो जाएगा। बच्चों आप मुझे बताओ क्या बी एच थ्री के बारे में यहाँ तक की बातें सबको क्लियर है? एक बार मैसेज करके बता दो सबके सब कि हाँ सर बी एच थ्री के बारे में यहाँ तक की बातें क्लियर है, बोलो सबके सब एकदम क्लियर बताओ। हाँ सभी को क्लियर है, सबके सब मैसेज करके बताओ मुझे कि मुझे समझ में आया सर कि हाँ सिलेक्टिविटी क्या होती है, रिएजेंट की सिलेक्टिविटी क्या होती है। हम्म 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 अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। एक example finally, C H three C double bond O O C H three, और इसके ऊपर अगर मैं बस ऐड कर दूँ B H three in presence of tetrahydrofuran, बच्चों होगा या नहीं बताओ सबके सब। अब होगा, बोलो अब होगा ईस्टर का, अब होगा क्या, अब होगा सर बिल्कुल होगा, मॉडरेट होगा लेकिन होगा, मॉडरेट होगा लेकिन होगा। और अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, ये देखो दो कार्बन वाला एक अल्कोहल बनाओ और एक कार्बन वाला एक अल्कोहल बनाओ, तो क्या बनेगा, C H three C H two O H plus, यहाँ पे क्या बना? C H three O H, primary alcohol, mixture of primary alcohol. तो this is all about B H three. लेकिन आपका क्वेश्चन अभी भी है सर, वो अल्किन वाला पॉइंट बता दो ना, हम वेट कर रहे हैं सर, आप अल्किन कब बताओगे, है ना? बोलो, अल्किन वाला पॉइंट पढ़ना है ना आपको, यस और नो? हाँ, अभी तक हमने सारे रिडक्शन पढ़ लिए कि अगर, अगर ईस्टर हो, अमाइड हो, एसिड हो, कीटोन हो। हाँ आप बताओ, बोलो होगा, बोलो रिएक्शन होगी या नहीं होगी, बोलो जल्दी। अरे सर एसिड हैलाइड, हैलाइड ऐसा क्यों होता है पता है बच्चों, इसकी रिएक्शन क्यों नहीं होती, मैं आपको एक बात बता दूँ। देखो अभी ध्यान से सुनना, अब ये क्वेश्चन आपके सॉल्व होने लग जाएँगे बच्चों। बोरॉन के पास एम्प्टी ऑर्बिटल है, देखो बोरॉन के पास क्या है बोलो, एम्प्टी ऑर्बिटल है, ध्यान से सुनना। अरे क्या है, देखो आवाज आ रही है सबको, आवाज आ रही है बच्चों? देखो बोरॉन के पास, हाँ बोरॉन के पास एम्प्टी ऑर्बिटल है इस तरह से, और ये क्लोरीन अपने लोन पेयर, अरे भाई क्लोरीन अपने लोन पेयर ना इसको डोनेट कर देगा और एक कॉम्प्लेक्स बना देगा, इससे नेक्स्ट रिएक्शन नहीं हो पाएँगे, मतलब इन दोनों में ही रिएक्शन हो जाएँगी, ये कार्बन पे नहीं रिएक्शन होगी। समझ में आया सबको मैं क्या बताना चाहता हूँ? ये क्लोरीन के साथ ही कॉम्प्लेक्स बना देगा कुछ इस तरह से, ठीक है ना, आप ऐसे समझ सकते हो, या फिर आप याद रख लो कि ये वाला आपका रिएक्शन नहीं दिखाई था, एसिड हैलाइड रिएक्शन नहीं दिखाता, ठीक है। ये वाला देखो C H three C double bond, देखो मैं कॉम्प्लिकेटेड नहीं करता कभी कभी चीजों को, जब मैं बोलता हूँ छोड़ दो तो छोड़ दिया करो, ठीक है ना। ये एसिड सॉल्ट है, क्या इसकी रिएक्शन होगी बच्चों बोलो, is it, is it possible और नॉट? सर जी अरे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जैसा खतरनाक रिएजेंट इसका कुछ नहीं कर पाया, तो ये क्या करेगा, ये भी नहीं होगा। समझ में आया सबको? बोलो क्लियर है अभी सबको, क्लियर है सबको, क्लियर है? एसिड सॉल्ट, एसिड का सॉल्ट है और सॉल्ट की रिएक्शन इसके साथ नहीं होगी। चलो अब मेरे ख्याल से बी एच थ्री नाइनटी नहीं फिफ्टी परसेंट आपको क्लियर है। चलो अब हम कहानी पढ़ेंगे कि सर आखिर अल्किन के साथ बी एच थ्री की रिएक्शन इन प्रेजेंस ऑफ, बच्चों ध्यान से सुनना, in presence of tetrahydrofuran solvent आखिर क्या होगी? सर आखिर ऑर्गेनोबोरेन क्या होता है, आखिर ऑर्गेनो, ऑर्गेनोबोरेन्स क्या चीज है, ठीक है ना। और सर कैसे करें हम इसका रिडक्शन, सर इसका रिडक्शन कैसे करें, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा जल्दी बताओ, रिजॉइन करना पड़ेगा। चलो रिजॉइन करो सबके सब, फिर हम देखेंगे आगे की कहानी, फिर देखेंगे आगे की कहानी। चलो सबको जल्दी से रिजॉइन कर लो।